दोस्तों, Noida today चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज jewar airport से जुड़ी बड़ी खबर है। जब तक खबर की शुरुआत करें उससे पहले चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप हमसे जुड़ सकें और रोजाना नोएडा से जुड़ी खबरों को आप देख सकें। दोस्तों, ग्रेटर नोएडा के परीचौक से लेकर jewar airport तक मेट्रो ट्रेन चलाने की बात सामने आई थी और कहा गया था कि उड़ान शुरू होने से पहले ही यमुना एक्सप्रेसवे के समानांतर मेट्रो ट्रेन दौड़नी शुरू हो जाएगी, लेकिन अब यह प्रोजेक्ट कैंसिल होता हुआ दिख रहा है। मेट्रो के स्थान पर अब मोनोरेल चलाने की योजना बनाई जा रही है। आइए आपको विस्तार से इसकी जानकारी देते हैं। दोस्तों, नोएडा में jewar airport से परीचौक तक मोनोरेल चलाई जाने की योजना है। इससे परीचौक से noida internationalairport तक पहुंचने में कम समय लगेगा। हालांकि पहले इसे मेट्रो कॉरिडोर से जोड़ने की योजना थी, लेकिन लागत अधिक होने की वजह से उत्तर प्रदेश सरकार ने अन्य विकल्प पर विचार करते हुए मोनोरेल चलाने का फैसला लिया है। मोनोरेल प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी रिपोर्ट स्विस कंपनी द्वारा बनवाई जाएगी और दो महीने के अंदर तैयार हो जाएगी। आपको बता दें कि jewar airport से ग्रेटर नोएडा की दूरी करीब बत्तीस किलोमीटर है। मौजूदा प्लान के अनुसार मोनोरेल यमुना एक्सप्रेसवे के किनारे चलाई जाएगी और इसके लिए जमीन पहले से ही उपलब्ध है। हाल ही में उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी डी एस मिश्रा ने लखनऊ में एक बैठक के दौरान ये जानकारी दी है। यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी के सीईओ डॉक्टर अरुणवीर सिंह ने कहा है कि चूंकि मेट्रो कॉरिडोर प्रोजेक्ट बहुत महंगा है, इसलिए यूपी सरकार अन्य विकल्पों को तलाश रही है और मोनोरेल उनमें से एक अच्छा ऑप्शन है। हालांकि इस पर अंतिम फैसला फिजिबिलिटी रिपोर्ट आने के बाद ही लिया जाएगा। चूंकि पहले noidaairport को नई दिल्ली स्टेशन से मेट्रो कॉरिडोर के जरिए कनेक्ट करने की प्लानिंग थी, लेकिन इस प्रोजेक्ट की लागत बहुत अधिक थी, इसलिए विचार करना पड़ा। एक इंग्लिश अखबार की खबर के अनुसार प्रति किलोमीटर मोनोरेल चलाने का बजट कुल सत्तर करोड़ रुपए है, जबकि रैपिड एक्स लाइन के लिए ढाई सौ करोड़ और मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए तीन सौ पचास करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर है। इसलिए मोनोरेल सबसे सस्ता विकल्प है। आइए अब आपको मोनोरेल की खासियतें बताते हैं। यह मेट्रो रेलवे लाइन पर नहीं दौड़ती है, बल्कि इसे बीम के सहारे चलाया जाता है। इसका रूट एलिवेटेड होता है, इसलिए एक्सीडेंट की संभावना कम होती है। मोनोरेल के यात्रियों को बाहर के शोर का प्रभाव नहीं पड़ता है। यह पूरी तरह से प्रदूषण मुक्त होती है। फिलहाल मोनोरेल परियोजना और रैपिडेक्स के लिए रूट तैयार नहीं हुआ है। हालांकि दिल्ली से मेरठ के बीच में बयासी किलोमीटर का रैपिड रेल रूट तैयार हो चुका है और इसमें से गाजियाबाद में साहिबाबाद और दुहाई के बीच कॉरिडोर का सत्रह किलोमीटर रूट जल्द ही शुरू हो जाएगा। दोस्तों, jewar airport से उड़ान कब शुरू होगी, अधिकारियों ने इसकी जानकारी दे दी है। आज की खबर में आपको ये बताया जाएगा कि एयरपोर्ट का कितने प्रतिशत कार्य पूरा हो चुका है और दुबई से फायर फाइटिंग सिस्टम लेने की जरूरत क्यों पड़ी है। इसके अलावा मजेदार बात यह भी बताई जाएगी कि एयरपोर्ट के निर्माण में खर्च होने वाले पानी की एक बूंद भी जमीन के अंदर से नहीं ली जा रही है।
तो फिर ये पानी कहां से आ रहा है? चलिए आज इस खबर की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का काम काफी तेजी के साथ चल रहा है। मिली रिपोर्ट के मुताबिक अभी तक करीब पैंसठ परसेंट काम हो चुका है, जिस पर करीब 2700 करोड़ रुपए की लागत आ चुकी है। बताया जा रहा है कि अब दिसंबर 2023 तक पहला रनवे बनकर तैयार हो जाएगा, जिस पर नागर विमानन निदेशालय को सौंप दिया जाएगा। यह जानकारी Yamuna Noida international airport private limited यानी कि नियाल के अधिकारियों द्वारा एक अखबार को दी गई है। अधिकारियों ने बताया कि noidaairport का काम काफी तेजी के साथ चल रहा है। कंक्रीट की दो परतें 30 सितंबर तक डाली जाएंगी और दिसंबर तक एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर का निर्माण पूरा कर लिया जाएगा। साथ ही रनवे को नागर विमानन निदेशालय को सौंप दिया जाएगा। प्रयास किया जा रहा है कि तय समय से पहले ही यानी कि मार्च 2024 तक हवाई जहाज noida internationalairport से उड़ने लगेंगे। आपको बता दें कि jewar airport निर्माण के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कई अधिकारियों को लगाया हुआ है। noida internationalairport उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ का ड्रीम प्रोजेक्ट है। दोस्तों, ये देश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है जिसको चार चरणों में बनाया जा रहा है। पहले चरण में noidaairport के निर्माण कार्य में चार हजार पाँच सौ सतासी करोड़ रुपए खर्च होने हैं, लेकिन अभी तक केवल एक हजार छह सौ बयासी करोड़ रुपए का काम ही पूरा हो चुका है। इसके अलावा एक हजार सात सौ सोलह किलोमीटर की बाउंड्री पूरी हो चुकी है। साथ ही सात हजार एक सौ पचास वृक्ष यानी कि पेड़ प्रोजेक्ट में आ रहे हैं, लेकिन इनमें से अभी तक सात सौ पचास पेड़ों को दूसरी जगह पर लगा दिया गया है। बाकी पेड़ों को बचाकर काम किया जा रहा है। रनवे और टर्मिनल बिल्डिंग में आ रहे पेड़ों को दूसरी जगह पर लगाया जा रहा है। मजेदार बात यह है कि noida internationalairport के निर्माण में एक भी बूंद पानी जमीन से नहीं निकाला गया है और हर सेकंड इक्कीस लीटर पानी का इस्तेमाल किया जा रहा है। एयरपोर्ट के नजदीक से बह रही दयानतपुर माइनर से पानी इस्तेमाल किया जा रहा है। अब जल्द ही noida internationalairport का रोड, रेल और मेट्रो नेटवर्क से जोड़ने का काम शुरू होने वाला है। ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे को यमुना एक्सप्रेसवे से जोड़ने के लिए इंटरचेंज का निर्माण शुरू होगा। हवाई अड्डे के उत्तर और पूर्व में सड़कों का निर्माण किया जाना है। दोस्तों, आपको बता दें कि noida internationalairport ने एक और मुकाम हासिल किया है। एयरपोर्ट सिक्योरिटी के लिए दुनिया का सबसे बेहतरीन फायर फाइटिंग सिस्टम यहां उपलब्ध कराया जाएगा। जेवर के लिए फायर टेंडर का उत्पादन शुरू हो गया है। यह काम national fire fighting manufacturing company के दुबई प्लांट में हो रहा है। एनआईए के लिए अलग असेंबली लाइन पर इन फायर टेंडर का निर्माण कराया जा रहा है। इसके साथ एक बड़ी खबर यह भी है कि अब तक दुनिया में इतने विमान किसी ने भी नहीं खरीदे हैं जितने विमान खरीदने के लिए इंडिगो ने ऑर्डर दे दिया है। जी हां दोस्तों, इंडिगो ने पाँच सौ एरोप्लेन खरीदने का ऑर्डर दे दिया है और ये दुनिया में सबसे बड़ा ऑर्डर है जिसमें इंडिगो ने ये महारत हासिल की है और ये मुकाम पाया है। और हो सकता है कि इन्हीं विमानों को noida internationalairport के लिए भी खरीदा जा रहा हो।
पाँच सौ विमान जब noida internationalairport पर आएंगे तो धूम मच जाएगी, पूरा एयरपोर्ट भर जाएगा। और हो सकता है कि सबसे पहली जो फ्लाइट है, जो सबसे पहले उड़ान है, वो भी इंडिगो ही उड़ाए। तो दोस्तों, इसी तरह की खास खबरों के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें ताकि आप हमसे जुड़ सकें और रोजाना इसी तरह खबरें आप पा सकें।